इसंग गर्डाइब होड़ोंह। सबने काम करेंगे. यहां पर को समझेंगे. जाइलम का में काम क्या है? जायलम का में काम होता है यहां पर देख सकते कि केरिझ,Water and मेंडल्स. है यानि कि पेड़ पॉधों को जो वॉटर की जरुवत होती है या जो मेंडल्स के रवश क्ता होती है वो किसके माधियम से जाता है तो वो आपका जाता है it also अब ये कैसे पेड़ पाथे तक वाटर को लेके जाएगा तो जो रूटस होते है उसके मेंडल उर्धव वाटर जो तक पहुँच जाएगा और या तो जैसे कि जहां जहां requirement होगा plant को वहां वहां क्या होगा आपका water जो है और जब ऐसा होगा तब क्या होगा जब ऐसा होगा तो जाइलम को energy का requirement नहीं हुआ करता है तो जब भी जाइलम water को carry करेगा या मिंडल्स को carry करेगा तो उसको energy की requirement नहीं हुआ करती है इस बात का ध्यान रखना है आपको साथी साथ अब हम लोग देखेंगे कि जो आपका प्रोड़क्ट होते हैं उसको हम लोग देखेंगे तो यह क्या करता है जो प्रोड़क्ट होते हैं इसको हम लोग यह क्या करेगा photosynthesis carry products of photosynthesis तो photosynthesis के दौरान जो प्रोड़क्ट इनको क्या करता है ले जाने का काम करता है जैसे कि वो लोग अपना energy बनाता है photosynthesis के माध्यम से लिप्स बनाने का काम करता है क्योंकि लिप्स में chlorophyll हुआ करता है तो वहां से यह transmit plant के other parts तक क्या होता है पहुचा दिया जाता है तो यहां पर हम लोग यह देख सकते हैं कि phloem जो है भोजन पहुचाने का काम क्या करता है और जब यह इस तरह से पहुचाने का काम करेगा तो basically क्या होगा energy is used यहां पर energy क्या होगा used हुआ करेगा ठीक है अब हम लोग यहां पर basically क्या क्या है यहां दिद्स आ गया यहां पर देखेंगे ट्रांस्परेशन के बारे में ठीक है तो ट्रांस्परेशन क्या होता है तो basically Transpiration जो होता है the process of loss of water ठीक है यानि जब loss of water होगा यानि कि water का जब हराश होता है तो यह किस रूप में नज़र आएगा आज वैपर के रूप में ज़र आएगा और यह plant का aerial part से होगा जैसे पत्ता जो होता है वहाँ पर आप देखेगा कि पामी जो है उसके माधियम से loss होता है तो इस process को हम लोग क्या बोला करते हैं तो इस process को हम लोग the process of loss of water यानि कि जब water loss होगा वैपर के फॉर्म में आप देखेंगा खासकर लीप्स वेगरा के माधियम से होगा लीप्स ठीक है यानि पत्तों के माधियम से होगा तो इसको हम लोग transpiration बोला करेंगे अब basically इसमें हम लोग क्या देखने वाले हैं तो basically अब हम लोग इसमें देखेंगे function के बारे में ठीक है तो function क्या होता है अब इसके बारे में हम लोग यहाँ पे देखेंगे और यहाँ पे देखेंगे absorption ठीक है absorption and upward moment of water and windows by creating pool तो transpiration से क्या फायदा होता है so transpiration से यह फायदा होता है कि आपका जो water होता है यह जो minerals होता है ठीक है यह उपर की तरफ क्या करता है plant तक पहुंचाने का काम करता है ठीक है तो जिसे water का जरुवत है या मिंडलस तो जड़ में है, roots में है, तो roots से लेकर leaf को जरुवत अगर हुआ, तना को जरुवत हुआ, तो वो उपर ले जाने का काम, मतलब की pull करने का काम, इसका transpiration process से हुआ करता है, ठीक है, यह हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं, अब दूसरा ब पाइदा होता है, कि यह क्या फाइदा करता है, कि temperature को regulate करता है, plant का ज्यादा थंडा भी नहों, ज्यादा गर्मे भी नहों, तो उसको regulate करने का काम, वो आपका basically कौन करेगा, तो basically आपका transpiration जो है, यह किया करेगा, ठीक है, तो यह transpiration क्यों function हो गया, साथी साथ, अब लोग यहां पे एक नया चीज देखने वाले हैं और वो क्या चीज है तो चलिए इसको भी हम लोग यहां पे देख लेते हैं that is translocation case को हम लोग बोले करेंगे translocation translocation हम उसको बोलेंगे कि transport of food क्या करना पड़ेगा transport of food तो जब food को transport करना पड़ता है from leaves से ठीक है तो अगर transport of food करना हो leaves के माधियम से ठीक है तो उसको हम लोग क्या बोलते है translocation कहते हैं तो यह दोनों चीज आपको समझ में आना चाहिए क्या क्या चीज यह समझ मानी चाहिए पहला चीज तो आपको यह समझ माना चाहिए कि transpiration क्या है loss of water ठीक है और इसका काम यह होता है कि जो जमीन से रूट से यह लेता है water को यह मिंडल्स को तो उसको उपर के तरफ खींचने का काम करता है ठीक है तो ट्रांसलोकेशन करने के लिए भी क्या है हम लोगों को यहां पर देख सकते हैं किटांसलोकेशन यानिकि food को ड्रांसपोर्ट करने के लिए भी जो process है That isiczmed at Translocation तो यह समझ मा आ अगिया कि this aylum से क्या क्या ले जाया जा सकता है, phloem से क्या क्या ले जाया जा सकता है, ठीक है, transpiration और trans location दोनों का difference आपको समझ में आ गया होगा, तो basically ये सब चीजे हम लोगों ने इस topic के अंदर देखा, अब हम लोग आते हैं, next की तरब, अब आप कितना समझ चुके हैं चलिए थूदा हम लोग questions practice करते हैं और देखते हैं कि आप कितना सही जवाब दे पा रहे हैं पहला question आपके पास है Which part of the plant is primarily responsible for observing water and minerals from the soil? Option A. Leaves, streams, roots and flowers. Which option is correct? जल्दी बता है So, यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि primarily जो responsible होता है Water and minerals को absorb करने का काम करने का तो वो काम किसका है? Basically आप यहाँ पर देख सकते हैं, वो roots का काम है तो चलिए इस सवाल का जवाब आपका हो गया है चलिए अब हम लोग आते हैं next question की तरफ तो next question हम लोगों के पास क्या है? तो next question अगर हम लोग देखें तो अब हम लोग के पास यह second question है तो इसमें प्रशन पूछ रहा है कि किसके माधियम से करता है तो आपको यहाँ पर कह रहा है कि root pressure के वज़ा से, transpiration pull के वज़ा से, diffusion के वज़ा से या फिर photosynthesis के वज़ा से, तो इसका सही जवाब क्या होगा? Transpiration pull के वज़ा से ऐसा करता है चलिए यह सवाल का भी जवाब आपका हो गया अब हम लोग देखेंगे next question की तरफ तो next question में क्या है? next question देखते हैं हम लोग next question में देखें अगला question आपसे कह रहा है कि which vascular tissue is responsible for the translocation of photosynthesis products in plants तो कौन सा tissue जो है वो responsible है translocation of photosynthesis के लिए option है xylem, phloem, trichides या stomata तो इसका सही जवाब होगा phloem यानि के option B जो है वो आपका correct जवाब है चलिए next question के तरफ हम लोग move करते है अगला question हमारे पास आता है यह true and false basis पर है तो इसमें पुछा जा रहा है कि diffusion is sufficient to transport water and minerals over long distance in tall plants true या false तो इसका जवाब होगा false diffusion का कोई role नहीं है ठीक है कि जो water है या जो minerals है उसको लंबे distance तक ले जाने में मदद करता है अगला question हमारे पास आता है true and false basis पर है transpiration transpiration helps in the absorption and upward moment of water and minerals from roots to lips यह कहरा है कि जो transpiration है वो upward moment करने में मदद करता है किस चीज़ को ले जाने में water or minerals को from the roots से lips तक पहुचाने है इसका काम होता है तो इसका सही जवाब होगा true चलिए third equation में हम लोग आते है इसमें भी true and false आपको बताना है कि transport of food and other substances in the phloem occurs without the substances है किस में phloem में तो occurs without the use of energy तो गलत है क्योंकि जब भी phloem का जिक्र होता है आपको मालूम है कि वो energy का use किया करता है तो यह क्या हो गया false तो यह energy कहां से use करता है from the ATP से use क्या करता है चलिए अब हम लोग आते हैं assertion reason based type question पर अब इसमें पहला question हमारे पास क्या है वो देखते है transpiration creates a suction force that pulls water from the xylem vessels in the roots to the leaves ठीक है अब इसमें किस के बारे में जिक्र होगा है transpiration के बारे में और यह transpiration कह रहा है कि यह suction force लगाता है ताकि यह water को क्या कर से किए pull कर सके from the xylem vessel से लेकर जो की roots में होता है से लेकर leaves तक reason बोड़ा है कि transpiration pull is the primary mechanism for water moment in the plants during the day अब which option is correct तो इसका सही जवाब होगा a वाला ठीक है यह दोनो यानि कि a और r दोनो true है और यहाँ पर जो reason है वो भी correct यहाँ पर क्या होगा है चलिए अब हम लोग second question इसके तरफ देखते है तो second question में देखे है कि phloem transport water and myndles from the roots to the leaves यानि कि phloem के बारे में जीकर है यह water और myndles को transport करता है leaves से तो यह statement आपको मालूम चल गया होगा कि यह तो गलत है statement and reason आप देख सकते हैं कि phloem is a type of vascular tissues तो इसका सही जवाब कौन सहा होगा that is D यानि कि A वाला false statement है ठीक है क्यों है क्योंकि आपको मालूम है कि फ्लोम किसको ट्रांसपोर्ट करता है food को जो photosynthesis के माधियम से जो है वो बनता है ठीक है और basically यहाँ पर R वाला तो सही है कि यह vascular tissues के जैसा जो है वो काम किया करता है अब हम लोग यहाँ पर last question देखने वाले है फिल से कह रहा है कि root pressure along is sufficient to move water to the top of very tall trees ठीक है तो कह रहा है कि root pressure जो है is sufficient to move water to the top of the very tall trees अगर बहुत लंबट रही है तो root pressure ही काफी है पार्णी को पहुचाने के लिए reason कह रहा है कि during the day the transpiration pool becomes the major driving force of water moment in the xylem तो उसका सही जवाब होगा D यानि A वाले जो है वो false है और R जो वो true है तो basically आप यहाँ तक समझ गये होंगे कि कैसे हम लोग जो है इन तमाम सवालों के जवाब यहाँ पर cover कर रहे थे अब चलिये हम लोग यहाँ पर देखने वाले है fill in the blanks basis पर question the loss of water in the form of vapor from the aerial parts of the plant is known as सही जवाब होगा transpiration ठीक है the vascular tissues responsible for the transporting water and minerals from the roots to leaves is called that is the xylem ठीक है and third question है the translocation of soluble products of photosynthesis occurs in the parts of the vascular tissues is known as जो यहाँ correct जवाब होगा flow है तो चलिये यहाँ तक आप लोगों को यह समझ बागया होगा कि कैसे कैसे इन तमाम सवालों के जवाब आपने दिये हैं अब हम लोग यहाँ पर देखें कि anxiety exemplar questions इस से related क्या-क्या बने हुए है इस topics related वो हम लोग यहाँ पर देखने वाले है तो अब यहाँ पर प्रश्ण है कि why and how does water enter continuously into the root xylem अब आप से यह प्रश्ण पूछ रहा है कि आखेकर बताए कि क्यों और कैसे जो है water लगातार root xylem के माधियम से क्या होता है enter करता है तो इसका अंसर कैसे होगा तो water enters the root xylem continuously due to the process of osmosis कौन सा process को यूज कर रहा है लो तो यह लोग osmosis process का यूज करता है आपने इसे class 9 में भी पढ़ा है ठीक है osmosis के बारे में मैंने बता रखा है where water moves from an area of lower solute concentration to an area of higher solute concentration that is the osmosis इसी osmosis कहता है यह क्या करता है lower solute concentration से लेकर higher solute concentration की तरफ चला जाता है and root pressure and capillary action also aid in the continuous entry of water साथ में root pressure भी इसमें बहुत मदद करता है और capillary action भी इसमें क्या करता है बहुत मदद करता है तो इस सवाल का जवाब आप इस तरीके से जो है वो दे सकते हैं अब इसमें देखें अगला question हमारे पास है कि why is transpiration important for plants transpiration जो है वो plants के लिए क्यों जरूरी है तो इसका answer क्या होगा कि transpiration is important for plants because it helps in the absorption and a poured moment of water and minerals from roots to leaves maintains the temperature of the plant and facilitates the exchange of gases तो यह exchange of gases करने भी मदद करता है temperature को भी maintain करता है और upward moment of water भी और minerals किया करता है इसलिए कि यहाँ पर बहुत important role है वो देखने को मिलता है अगला सवाल हमारे पास है कि describe the transport of water and minerals in plants अब आपको इसमें क्या करना है कि transport of water and minerals plant में कैसे transport होते उसको describe करना है तो इसमें हम लोग देखे हैं कि water and minerals are absorbed by roots here एक point यहाँ पर हो गया from the soil and move across the root cortex to the xylem vessels ठीक है and they are then transported upward through the xylem vessels to the various parts of the plant तो यहाँ पर दूसरा point में आपने किसका जिक्र किया है xylem का जिक्र किया है this moment is driven by root pressure root pressure का भी आपने जिक्र कर दिया और transpiration pool का भी कर लिया तो यह आपको मिंडल और water को कैसे transport करता है उसके बारे में चिक्र है अगला स्वार हमारे पास आता है explain the transport of food and other substances in plants आपको explain करना है कि जो food है वो कैसे transport होता है और other substances in plants में कैसे होता है तो the transport of food या sugar के रूप में जो दिखाई देता है इस process को हम लोग क्या कॉलते है Translocation कहा करते है ठीक है Involves the moment of soluble products of photosynthesis from the leaves to the other parts of the plant ठीक है इस process flow hypothesis explain how the high pressure in the phloem source drives the flow of food low pressure areas तो यहां तक आपको समझबा आगया होगा कि phloem का कैसे यहां पर role होगा है वो आपको देखने को मिलता है अब हम लोग यहां पर anxiety index question करेंगे आप इसको देख सकते अपने book में भी स्वाल इसमें है कि what are the components of the transport system in highly organized plants तो जो highly organized plants है तो उसमें किस type के components होते हैं transport system के लिए तो एक तो जिक्र होता है xylem का xylem क्या चीज़ को ले जाता है water और मिंडल्स को transport करने का काम करता है दूसरा चीज़ हम लोग देखेंगे xylem parent gamma होता है जो कि nutrients storage करने का काम करता है और xylem fibers होता है जो structure support पैला करने का काम करता है दूसरा इसमें होता है phloem का phloem क्या होता है sieve tubes होते है और यह photosynthesis के दौरान जो products ready होते हैं उसको transport करने का काम क्या करता है ऐसा आपने previous lecture में भी देख लिया है अगला सवाल है कि what are the compounds of the transport system in highly organized plants same question हो गिया है तो आप इसको ignore कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर और भी इसी सवाल का जवाब है that is the roots भी है lips का भी बहुत बढ़ा role है ठीक है steams का भी बहुत बढ़ा role है ठीक है तो यह सब points आपको समझ में आगा होंगे और क्या points इसमें include के जा सकते हैं root absorption का का काम होता है root pressure जो है वो बनता है इसके माधियम से भी जो है वो ट्रांसपोर्ट करने का का क्या करता है और क्या point होंगे capillary action water molecules stick together and to the walls of the gyllum vessels ठीक है तो जैलम vessels के माधियम से क्या होता है upward movement करता है आपका that is the capillary action इसको बोलते है और transpiration pull भी होता है ठीक है evaporation हो जाता है water का जिसमें यह क्या होता है source of water करता है ठीक है तो इस तरीके से क्या होता है आपने यहां पर देख लिया कि किस प्रकार से यह ट्रांसपोर्ट सिस्टम वर्क करती है अगला सवाल है anxiety का ही how is food transported in plants अब food कैसे transported होता है plant में simple वही है source of sink का का होता है source का होता है leaves where the photosynthesis produced glucose हम लोगों को मालूम है कि leaves photosynthesis करने का काम किया करता है और यह क्या करता है कि जो भी food होता है उसको इसको ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है अगला है आपके पास sink the parts of the plant that need energy to or store food such as roots food seeds and growing reasons इसको हम लोग सिंक बोला करता है ठीक है और next अगर हम लोग बात इसमें करें तो इसमें देखे फिर phloem structure को तो phloem structure में हम लोग देखते हैं sieve tubes होता है जो लंबा होता है tubular structure इसका होता है और यह transport करता है food को और यह होता है companion cells जो have seen loading and unloading the sugars into the sieve tube तो basically यह था कि food को transport कैसे किया जाता है ठीक है और भी इसमें आप जिक्र कर सकते हैं osmotic pressure कैसे बनाता है तो फिर आप पूरा properly क्या है कि आप phloem को जो है अच्छे से explain कर सकते हैं अब इसमें anxiety exercise का एक objective question है और बहुत easy question है I think आप इसको बना भी लेंगे the xylem in the plants are responsible for xylem plants में जो होते हैं वो किस चीच के लिए responsible होते हैं तो इस सवाल का जवाब आपको अच्छे सा मालूम है that is इसका सही जवाब क्या होगा transport of water ठीक है यानि कि A वाला जो है यह सही जवाब होगा चलिए अब हम लोग आते हैं next की तरफ next question हमारे पास है कि what are the differences between the transport of materials in xylem and phloem यानि कि आपको बताना है कि transportation of material जो xylem और phloem में transport होता है उन दोनों भी differences का है तो इस सवाल का जवाब आप बहुत ही अच्छे ढंग से दे सकते हैं basically क्योंकि मैंने आपको यहां पर बताना तो आप differences में यहां पर यह जिक्र कर सकते है that is क्या क्या आपको यहां पर जिक्र करना है तो आप यहां पर xylem एक साइड में इस तरह से लिख सकते हैं दूसरे साइड में आप लिख सकते हैं और दोनों का आप यहां पर differences देख रहे हैं कि दो point में यहां पर cover क्या हुआ है और दो point में यहां पर differences create क्या हुआ है I think इतना question sufficient है इस topic के लिए और आप यहां पर बहुत कुछ सीख चुके होंगे और आप यह भी देख चुके होंगे कि board exams में किस तरह की questions आपसे पूछे जा सकते हैं तो आपके लिए अब यह कि इसको आप दुबारा देखे और practice केजिए